हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं yes bank के बारे में। Yes bank में अगर आप देखोगे तो बहुत बड़ी खरीदारी की गई है बहुत बड़े बड़े फंड हाउसेस की तरफ से, और यहाँ से लगता है कि आखिर जो ओवरऑल चीज़ें हैं वो काफ़ी हद तक सुधरती हुई नज़र आ सकती हैं आने वाले टाइम के अंदर अंदर। ऑलरेडी मैंने आपको क्वार्टर वन की डेट बता दी कि कब रिजल्ट्स आने वाले हैं। तो अगर रिजल्ट्स अच्छे आ गए तो यहाँ से अगर आप देखोगे तो Yes bank में एक बड़ी रैली आपको देखने को मिल सकती है, क्योंकि बाकी चीज़ें तो ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा अच्छी होते हुए नज़र आ रही हैं। तो इन सारी चीज़ों पर हम डिस्कशन करने वाले हैं। वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिए सो that आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाए। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले अगर हम यहाँ पे देखते हैं कि आखिर जो Yes bank है उसका परफॉर्मेंस कैसा रहा है, तो शेयर की जो लास्ट क्लोजिंग है सत्रह रुपये पैंतीस पैसे पर, एक परसेंट से ज़्यादा का मूवमेंट है अपसाइड डायरेक्शन में। एक टाइम पर सत्रह रुपये पैंतालीस पैसे पर भी शेयर गया था, लेकिन उसके बाद थोड़ा सा करेक्शन आया तो क्लोजिंग जो है वो एक परसेंट से थोड़ा सा ऊपर की परसेंटेज पर यहाँ पर देखने को मिली है। बाकी सारी चीज़ें हम ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पे हम बात करेंगे कि आखिर जो फंड हाउसेस हैं उन्होंने कितनी बड़ी खरीदारी Yes bank के अंदर करी है। डेटा आपके सामने है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये जो डेटा है वो है जून थर्टी तक का, यानी कि 30 जून तक का डेटा आपको यहाँ पे मैं शो कर रहा हूँ। सबसे पहले अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आपको दिखेगा कि निप्पॉन इंडिया ने अपने मिड कैप ईटीएफ में बहुत बड़ी खरीदारी करी है, करीबन इकतालीस परसेंट, फोर्टी वन परसेंट से भी ज़्यादा की। साथ के साथ फिर अगर आप देखो तो निप्पॉन इंडिया ने अपने इंडेक्स फंड में भी करीबन 40 परसेंट से अपनी होल्डिंग्स बढ़ा दी है Yes bank के अंदर, यानी कि निप्पॉन इंडिया ने भयंकर खरीदारी करी है दोनों ही अपने फंड्स के थ्रू। फिर आता है मोतीलाल ओसवाल। मोतीलाल ओसवाल ने तो भयंकर खरीदारी करी है अपने मिड कैप इंडेक्स फंड और ईटीएफ में करीबन तैंतालीस चवालीस परसेंट से दोनों ही फंड हाउसेस में अगर आप देखोगे तो इन्होंने अपनी होल्डिंग्स को इंक्रीज कर दिया है, बहुत बड़ी परसेंटेज के साथ यहाँ पे इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। फिर अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो मिराई एसेट ने अपनी मिड कैप फंड में करीबन पैंसठ परसेंट से होल्डिंग्स इंक्रीज कर दी है, 65 परसेंट से अपनी होल्डिंग्स इंक्रीज की है। आप समझ पा रहे हो कि यहाँ पे खरीदारी किस अकॉर्डिंग की गई है। फिर आता है अपना आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का निफ्टी मिड कैप ईटीएफ करीबन 49% से अपनी होल्डिंग्स इंक्रीज करी है। SBI Nifty mid cap 150 index fund ने 40 परसेंट से अपनी होल्डिंग्स इंक्रीज करी है। ये सारे अगर आप देखोगे तो बड़े बड़े फंड हाउसेस है, कोई छोटे मोटे फंड हाउसेस नहीं है। और यहाँ पे जो परसेंटेज ऑफ बाइंग है वो बहुत बड़ी है, 40 परसेंट, पचास परसेंट, साठ परसेंट ऐसे यहाँ पे बाइंग हो रही है। फिर अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो आप यहाँ पे देखोगे तो और भी जैसे कि Edelweiss Nifty large mid cap fund ने 35 परसेंट से भी ज़्यादा अपनी होल्डिंग्स को बढ़ा दिया है। एच डी एफ सी ने तो भयंकर खरीदारी कर दी है। एच डी एफ सी ने तो करीबन 83 परसेंट से ज़्यादा की होल्डिंग्स बढ़ा दी है। 83 लगभग लगभग अपनी होल्डिंग्स को डबल कर दिया है, यानी कि डबल के आसपास कर दिया है। साथ के साथ अगर हम यहाँ पे देखें ICICI Prudential S and P B S E fund ने 6 परसेंट की खरीदारी करी है, लेकिन कोटेक की तरफ से बिकवाली भी करी गई है। कोटेक ने यहाँ पे बासठ परसेंट के आसपास अपनी होल्डिंग्स को कम कर दिया है। अभी तक जितने भी फंड हाउसेस मैंने आपको दिखाए हैं उसमें अगर आप देखोगे तो जो मोस्टली फंड हाउसेस हैं वो खरीदारी करते हुए नजर आए हैं, केवल कोटेक को छोड़कर। कोटेक ने यहाँ पे बिकवाली करी है। फिर अगर हम देखें तो 361 क्वांट फंड जो है उसने भी बिकवाली करी है करीबन 5 परसेंट से। लेकिन फिर अगर हम यहाँ पे बात करें मोतीलाल ओसवाल ने अपने एक और फंड के थ्रू इकतालीस परसेंट से भी ज़्यादा, 41 परसेंट से भी ज़्यादा, लगभग 42 परसेंट के आसपास होल्डिंग्स को इंक्रीज कर दिया है अपने निफ्टी 500 इंडेक्स फंड में। आदित्य बिरला ने भी करीबन 37-38 परसेंट से अपनी होल्डिंग्स इंक्रीज करी है। ICICI Prudential Nifty mid cap index fund में 50 परसेंट से ज़्यादा की होल्डिंग्स देखने को मिल रही है। नावी निफ्टी मिड कैप ने भी करीबन 40 परसेंट से अपनी होल्डिंग्स को बढ़ा दिया है। आप यहाँ पे एक चीज़ समझ में आ गई होगी कि आखिर जो ओवरऑल खरीदारी की गई है वो बहुत बड़ी परसेंटेज के साथ है, और एक दो फंड हाउसेस को अगर हम यहाँ पे छोड़ दें तो बाकी सारे फंड हाउसेस बहुत ही बड़ी परसेंटेज के साथ yes bank के अंदर मंथ ऑन मंथ बेसिस पर अपनी होल्डिंग्स को इंक्रीज करते हुए नजर आ रहे हैं। आप यहाँ पे और भी देख पा रहे होगे कि कैसे मिराई ने, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल ने, एसबीआई ने अपनी होल्डिंग्स को इंक्रीज कर लिया है। अब आगे अगर आप देखोगे तो मैंने आपको ये फंड्स हाउसेस की तो सिनेरियो बता दिए। अब आप मुझे बताइए कि ये जो म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग इंक्रीज हुई है उसके पीछे का लॉजिक क्या हो सकता है, क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स तो मुझे यही आ रहे हैं कि ये शेयर तो कहीं भी नहीं जाएगा। तो ऐसा यहाँ पे म्यूचुअल फंड का हाउसेस का मानना तो बिल्कुल भी नहीं है। वो यहाँ पे सोच रहे हैं कि शेयर तो बहुत अच्छी डायरेक्शन में जाता हुआ नज़र आ सकता है। जल्दी से एक बारी जिन भी लोगों को अभी तक नहीं पता है वो बता देता हूँ कि yes bank ने अपना जो क्वार्टर वन की result की डेट है वो शो कर दी है। 22 जुलाई को आपको यहाँ पर रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे, यानी कि सैटरडे को। तो सैटरडे को आपको इनके रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे और result का जो इम्पैक्ट है वो मार्केट पर उस दिन नहीं पड़ पाएगा, क्योंकि फिर अगर आप देखोगे तो मंडे तक आपको वेट करना पड़ेगा। जैसे भी result आते हैं पॉजिटिव या फिर नेगेटिव, उसके बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ पे चीज़ें देखने को मिल जाएगी। वैसे चांसेस हैं कि इस बारी शायद प्रोविजनिंग वगैरह ना हो उतनी ज़्यादा और प्रॉफिटेबिलिटी शायद आपको देखने को मिल जाए, लेकिन यहाँ पे ओवरऑल तो जब result सामने आते हैं तभी चीज़ें पता चलती हैं, एक्सपेक्टेशंस लगाकर भी कोई बेनिफिट निकलता नहीं है। लेकिन हाँ, एक चीज़ है जो यहाँ पे इन्होंने हाल फिलहाल में शो की है, यानी कि अपने एनुअल रिपोर्ट में बहुत सारी चीज़ों के बारे में डिस्कशन किया है, जिसमें अगर आप देखोगे इन्होंने अपनी टोटल इनकम के बारे में बताया, ऑपरेटिंग प्रॉफिट के बारे में बताया, नेट प्रॉफिट के बारे में बताया है, नेट एनपीए भी आपको देखने को मिल रहे हैं, काफ़ी हद तक कम हुए हैं। फिर अगर आप देखो कि कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो भी काफ़ी हद तक सुधरते हुए नज़र आया है, कासा रेशियो भी इंक्रीज हुआ है। प्लस अगर आप देखोगे एक दो जगह तो कंपनी जो है वो नंबर वन भी बनते हुए नज़र आ रही है, यानी कि अगर आप यहाँ पे देखते हो तो जो N E F T outward debit transactions होते हैं उसमें जो yes bank है वो नंबर वन बन गई है। साथ के साथ अगर आप यहाँ पे देखोगे तो जो यूपीआई पेमेंट है उसमें भी yes bank जो है वो नंबर वन बन गई है। साथ के साथ अगर आप यहाँ पे देखते हो तो लार्ज साइज बैंक जो है, जो बेस्ट प्लेस फॉर वर्क हैं 2023 में, उसमें नंबर दो पर है। तो ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है कि यहाँ पे जो एम्प्लॉयज़ हैं उनका पूरी तरीके से ध्यान रखा जा रहा है। अब एनुअल रिपोर्ट तो आ गई है, एनुअल जनरल मीटिंग में भी बहुत सारी चीज़ें डिस्कस होंगी जो कि अगस्त में आपको देखने को मिलेंगी। 22 जुलाई को रिजल्ट्स देखने को मिल जाएंगे। म्यूचुअल फंड हाउसेस ने बड़ी खरीदारी पहले से ही कर ली है। बाकी आप मुझे बताइए कि आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं कि क्या इस बारी रिजल्ट्स जो है वो अच्छे आएंगे या फिर ख़राब आएंगे। कॉमेंट में आप जरूर मेंशन करिए। वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।